हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज हम गाइस बत्ती बनाने वाले हैं, जो पटाखे होती है उसकी बत्ती बनाने वाले हैं, फ्यूज़ बनाने वाले हैं। और मैं आपको तीन तरीके बताने वाला हूं गाइस जो सबसे आसान है। इस तरीके से आप बत्ती बना सकते हो। चलिए हम फटाफट देख लेते हैं वो तीन तरीके के कौन से कौन से हैं। तो गाइस patakhe ki batti बनाने के लिए हम सिंपल माचिस का यूज़ करने वाले हैं। तो ये मैंने एक रुपये वाले माचिस ले लिया है, कुछ इस तरीके का ए I am का माचिस मैंने लिया है। अगर आपके एरिया में कोई दूसरी माचिस मिलती है दूसरी कंपनी का तो आप वो भी ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो माचिस का इतनी सारी तीलियाँ निकाल ली है। अब तीलियों में से आपको मसाला इसका निकाल लेना है गाइज, इसका जो बारूद है उसे निकाल लेना है फटाफट से। फटाफट से हम बारूद को निकाल लेंगे और इतना सारा बारूद जमा हो चुका है। तो ये काफ़ी मोटा है गाइज, तो इसे हमें पीस कर बारीक बना लेना है। तो हम फटाफट बैटरी का यूज़ करके इसे आराम से पीस ले रहे हैं। और ये देखिए ये महीन पाउडर बन चुका है, देख सकते हो गाइज ये काफ़ी अच्छा बारीक हो चुका है। तो ये गाइज ये मैंने स्ट्रॉ ले लिया है, प्लास्टिक वाले स्ट्रॉ है, पतली वाले, जिसमें आप नारियल जूस वगैरह पीते हो, ये वही स्ट्रॉ है। अगर आपको ये नहीं मिलता तो आप नारियल वाले पास जा सकते हो और वहाँ से एक दो स्ट्रॉ ला सकते हो जो कि आपको मिल जाएगा। और इस तरीके से मैंने छोटा काट लिया इसे और इस तरीके से आपको मोड़ देना है गाइज। तो एक साइड का आपका पैक हो जाएगा, सील हो जाएगा। तो ये देखिए एक तरीके से मैंने एक तरह से मैंने इसे खींच कर और मोड़ दिया तो ये एक तरीके से बंद हो चुका है। और दूसरे जो इसका साइड है उससे हम इसमें फिल कर देंगे। तो इसमें जितना आ सकता है उतना बारूद को हमें भर देना है और फिर से हमें ऐड देना है, तो ये भी पैक हो जाएगा। तो दोनों साइड दोनों साइड पैक हो चुके हैं और ये एक बत्ती बन चुका है, एक फ्यूज़ बन चुका है। चलिए हम एक प्रोसेस तो हम देख लिए कि आप माचिस के बारूद से एक बत्ती बना सकते हो। सेकंड प्रोसेस है कि गाइस ये जो बिजली बम है इसका बत्ती आप देख सकते हो ये ख़राब है और ये डिफेक्टेड पटाखा है। तो ये मैंने जलाया था तो ये जला नहीं, तो इसे मैंने रख लिया। इसका हम बारूद का यूज़ करेंगे। तो इसमें से ये जो बारूद निकला है ना गाइस, इसे हम मिक्स कर देंगे दोनों को। तो फिर हम कंपैरिजन करके देखेंगे गाइस, जो सिंपल हमारा माचिस वाला बारूद था वो अच्छा जलता है या फिर ये जो मिक्स मैंने किया है बिजली बम का बारूद वो अच्छा जलता है गाइस। इस तरीके से हम दोनों को कंपैरिजन करके देखने वाले हैं। तो जिस तरीके से मैंने माचिस के बारूद वाला को भरा था उसी टाइप से सेम टू सेम इसी को भी भरना है। दोनों का साइज हम सेम रखने वाले हैं। इस तरीके से मैंने कट कर लिया है और इस तरीके से इसके अंदर भी हम फटाफट फिल कर देंगे।
तो ये देखिए ये लगभग फील हो चुका है और इसे भी हमें ऐड कर पैक कर देना है गाइस। इस तरीके से देख सकते हो ये पैक हो चुका है। तो गाइस ये दो तरीके से मैंने बत्ती बना लिया है। अब चलिए हम थर्ड तरीका देख लेते हैं। थर्ड तरीका भी काफ़ी आसान है। तो ये देखिए ये बारूद बचा हुआ है, थोड़ा सा हम इसमें और बारूद निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कुछ इतना बारूद हमें मिल चुका है। चलिए इतना बारूद मिल चुका। और ये देखिए मैंने कॉटन का धागा ले लिया गाइस। तो ये जो हम मैंने हाथ में बांधा हुआ है ये वही धागा है। तो ये प्योर कॉटन का धागा रहता है गाइस। तो इस तरीके से आप ये धागा ले सकते हो जो हाथ में बांधते हो, नहीं तो अगर आपके पास कोई और कॉटन का धागा है तो उसे भी ले सकते हो। यहाँ पे मैंने फेविकोल को घोल लिया है। फेविकोल काफ़ी गाढ़ा रहता है तो उसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स किया है और इस तरीके से घोल लिया है तो पतला हो गया है। तो इसमें आपको धागे को डाल देना है। धागा इसमें डालते ही भींग गया है और जब हम धागे को ये जो बारूद है उसके ऊपर डालेंगे तो जितना भी बारूद होगा गाइस सारा इसमें चिपक जाएगा। और यही हमें चाहिए कि बारूद इस पर चिपकाना है। इस तरीके से फटाफट मैं कर लेता हूँ। तो जितना अच्छा से आपका बारूद चिपकेगा उतना अच्छा से ये बत्ती वर्क करने वाला है। देखते हैं कि किस तरीके से ये वाला, और इसे धूप में सुखा देना है गाइस। तो दो तीन घंटे आपको अच्छे से सुखाने हैं। ये देखिए मैं इसे डाल देता हूँ और ये इसे सुखा दूंगा मैं दो तीन घंटे अच्छे से धूप में। तो ये देखिए गाइस सूखने के बाद ये कड़कड़ हो चुका है, ये एकदम टाइट टाइप का आपको लगेगा। चलिए हम फर्स्ट वाला जलाते हैं। तो ये पूरा माचिस वाला बारूद है। चलिए हम इसे जला कर देखते हैं। इस सिंपल माचिस का जो बारूद मैंने भरा था, ये देख सकते हो कितना स्पीड में जल रहा है ये। और ये देख सकते हो गाइस पूरा जल कर ख़त्म हो गया, एक भी इसका टुकड़ा नहीं बचा। और ये मैंने मिक्स किया है माचिस और माचिस का बारूद और बिजली बम का बारूद, दोनों को मिक्स मिक्स किया है। तो देखते हैं इसको जलाकर। तो देख सकते हो गाइस ये भी काफ़ी अच्छा जल रहा है, लेकिन उससे काफ़ी स्लो है और काफ़ी अच्छा परफेक्टली टाइप का एकदम जल रहा है। तो अगर आप इससे इस तरीके का बत्ती बनाते हो तो आपको भागने का काफ़ी टाइम मिल जाएगा। और अगर आप सिंपल माचिस वाला बारूद से बनाते हो तो आपको भागने का टाइम नहीं मिलेगा, हो सकता है वहीं फट जाए। लेकिन आपको थोड़ा बत्ती थोड़ा लंबा रखना पड़ेगा गाइस। लेकिन ये वाला एकदम परफेक्ट है। देख सकते हो इतना हवा चल रहा है छत पे, लेकिन फिर भी ये जले जा रहा है और ये पूरा ख़त्म होकर ही मानेगा लगता है। तो ये देख सकते हो गाइस ये पूरा ख़त्म हो चुका है। अब थर्ड वाला बारी है, ये जो धागा मैंने बनाया है धागा वाला, इसे हम जला कर देखते हैं कि ये किस तरीके से वर्क करने वाला है। इस पे मैंने काफ़ी उम्मीद किया है गाइस।
लेकिन देख सकते हो गाइज ये उम्मीद पे पानी फिरता हुआ दिख रहा है। <laughs> देख सकते हो ये बुझ गया यार, इसमें जो मैंने आग लगाया था वो बुझ गया। फिर से मैं आग लगाता हूँ इसमें, अब देखते हैं इस बार कैसे चलता है। <laughs> तो गाइज ये फिर से बुझ गया। तो इससे मुझे ये उम्मीद नहीं थी गाइज। एक मेरा फ्लॉप हो चुका है, दो मैंने बत्ती बनाए वो काफ़ी कामयाब हुए और थर्ड वाला काफ़ी फ्लॉप हो चुका है गाइज। इस तरीके से आप मत बनाना। एक मैंने पिछला बम बनाया था पेन बम, उसका बत्ती मैंने बनाया था तो वो भी काफ़ी अच्छा है, उससे भी आप ट्राई कर सकते हो। तो आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कोई नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching guys, see you soon.